नमस्कार, सिटी विजन समाचार में आपका स्वागत है। 31 अगस्त से शुरू हो रहे 10 दिवसीय गणेश उत्सव ने एक बार फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस के रंगे हुए बड़ी मात्रा में विसर्जन के कारण जल प्रदूषण की समस्या को एक बार फिर सामने ला दिया है। जैसा कि नागरिक अधिकारियों और गणेश उत्सव समितियां इस मुद्दे पर आपस में भिड़ी हुई है, वहीं दूसरी ओर पर्यावरणविदों ने इस मुद्दे पर आम सहमति की कमी और झीलों की रक्षा के लिए एक दृढ़ प्रयास की अनुपस्थिति पर खेद व्यक्त किया। पर्यावरणविदों का कहना है कि विसर्जन के बाद पृष्ठभूमि की गतिविधियों के चक्र का अध्ययन केवल विसर्जन पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय किया जाना चाहिए, जो कि एक दिन का मामला है। इस मुद्दे पर उनका कहना है कि अधिकारियों को इस मुद्दे को कैसे बेहतर तरीके से संभाला जा सकता है, इस बारे में एक तंत्र विकसित करना चाहिए। मूर्ति निर्माता विसर्जन के बाद पीओपी सामग्री को रिसाइकल करने और नई मूर्तियों को बनाने के लिए विचार करने की आवश्यकता है। सभी विसर्जन तालाब स्थायी तालाब है। यह अदालत के आदेशों का घोर उल्लंघन है और विसर्जन की कोई पवित्रता नहीं है। इसके अलावा लोगों और नागरिक निकाय के अधिकारियों के बीच सामाजिक प्रतिबद्धता की कोई भावना नहीं है। पर्यावरणविदों ने कहा है कि बंगाल में मिट्टी की मूर्तियां बनाना अलग है, क्योंकि राज्य की तटरेखा के साथ मिट्टी प्राकृतिक रूप से उपलब्ध है, जो तेलंगाना में ऐसा नहीं है। यह मिट्टी की मूर्तियां बनाने के लिए बहुत अधिक सामग्री जुटाने की आवश्यकता होती है। एक अन्य पर्यावरणविद डी नरसिम्हा रेड्डी ने प्राकृतिक जल निकायों में मूर्तियों के विसर्जन के बारे में आपत्ति व्यक्त की। उन्होंने कहा है, हुसैन सागर भारी रूप से दूषित है, क्योंकि ठोस रूप में मानव अपशिष्ट सीधे इसमें जोड़ा जाता है। झील के एसटीपी में मानव कचरे को छोड़ने से पहले उसे तरल करने की क्षमता नहीं है। गंदे पानी में विसर्जन कैसे हो सकता है, यह हम सभी को पूछने की जरूरत है। नागरिक अधिकारियों के अनुसार अब तक 75 छोटे तालाबों को विसर्जन के लिए तैयार किया गया है, लेकिन इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है कि पीओपी और मिट्टी की मूर्तियों का पृथक्करण कैसे होगा या क्या अलगाव की कवायद पूरी ईमानदारी से की गई है। मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने सिकंदराबाद स्थित आरडीओ कार्यालय में पेंशन बांटी। मंत्री तलसानी ने कहा है कि सरकार गरीब लोगों के कल्याण के लिए काम कर रही है। नई पेंशन देने वाले दस्तावेज सौंपते हुए मंत्री तलसानी ने कहा है कि वर्तमान में 36 लाख लोगों को पेंशन मिल रही है। हैदराबाद नेकलेस रोड पर बारहवां ग्रैंड नर्सरी मेला आयोजित किया गया। इस नर्सरी मेले की शुरुआत करने वाले मंत्री हरीश राव ने कहा है कि पौधे खरीदना उनका शौक है, हरियाली देखना सभी को भाता है। उन्होंने कहा है कि इस मेले में देश भर के सभी पौधे उपलब्ध हैं, उनकी पसंद के अनुसार नर्सरी से पौधे खरीदे जा सकते हैं। उन्होंने कहा है कि नर्सरी में किचन गार्डन, टेरेस गार्डन और वर्टिकल गार्डन जैसे कई प्रकार के पौधे उपलब्ध कराए गए हैं। मंत्री हरीश राव ने कहा है कि हर गांव में नर्सरी स्थापित करने का श्रेय टीआरएस सरकार को जाता है। उन्होंने कहा है कि नर्सरी के माध्यम से वे गांव के लोगों को मुफ्त पौधे दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हर गांव में ट्रैक्टर, जगह मेन से नर्सरी उगाने की सभी व्यवस्थाएं की गई है। उन्होंने कहा है कि गांवों और कस्बों में नर्सरी स्थापित की गई है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में अब तक 240 करोड़ पौधे रोपे जा चुके हैं। इस कार्यक्रम में कई स्थानीय नेताओं और अधिकारियों ने भाग लिया।
भाजपा अध्यक्ष बंडी संजय कुमार की प्रजा संग्राम यात्रा का तीसरा चरण जारी रहेगा। सोलहवें दिन जनगांव तक जारी रहा। सरदार सवाई पापन्ना की जयंती के उपलक्ष्य में पद यात्रा शिविर में सवाई पापन्ना के चित्र पर माल्यार्पण किया गया। इसके बाद वॉक जारी रही। उनके नेलुतला और जनगांव कस्बे में प्रवेश करते ही वहां के लोगों ने बंडी संजय का भव्य स्वागत किया। उसके बाद Nehru park M M A R O कार्यालय से रेड्डी संगम तक प्रजा पदयात्रा जारी रही। इस कार्यक्रम में कई स्थानीय नेताओं और कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। एआईसीसी कार्यक्रमों के प्रभारी आलेटी महेश्वर रेड्डी ने एआईसीसी आलाकमान को चार पत्रों का पत्र लिखा है। प्रदेश प्रभारी माणिक्यम टैगोर ने एक बार फिर उनका अपमान किया। उन्होंने दुख व्यक्त किया है कि टैगोर ने सबके सामने मेरा अपमान किया। उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष को पिछले एक साल से उनके द्वारा दिए गए कार्यों के बारे में बताया, लेकिन उन्हें यह कहकर अपमानित किया गया कि पार्टी के लिए कुछ भी नहीं किया गया। उन्होंने चिंता व्यक्त की कि उन्हें एआईसीसी कार्यक्रम के प्रभारी के रूप में स्वतंत्रता नहीं है। उन्होंने कहा है कि पीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी खुद एआईसीसी के कार्यक्रम देख रहे हैं और प्रेस मीटिंग कर रहे हैं। उन्होंने पत्र में कहा है कि टैगोर को सब कुछ बताने के बावजूद उनका फिर से अपमान किया जा रहा है। मेडचल जिले के जवाहर नगर निगम अंतर्गत अंबेडकर नगर में गौड़ संगम के तत्वावधान में सरदार सरवाई पापन्ना गौड़ जयंती समारोह का भव्य आयोजन किया गया। दलित बहुजन क्रांतिकारी नायक सरवाई पापन्ना को उनकी तीन सौ बहत्तर जयंती पर श्रद्धांजलि दी गई। जवाहर नगर के सब इंस्पेक्टर नागराज गौड़, नगर सेवक करीगुला निहारिका गौड़, बिंगी लावण्या सतीश गौड़, मरागोनी नागमणि वेंकटेश गौड़, गुजराती लक्ष्मी कृष्णा गौड़ के मुरु गणेश प्रजापति, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता बंदकिंडी प्रसाद गौड़, तेरास नेता करीगुला राजू गौड़, बस्ती निवासी और अन्य शामिल थे। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि शामिल हुए। हैदराबाद के रमंतापुर वेंकट रेड्डी नगर में सरदार सरवाई पापन्ना गौड़ की तीन सौ बहत्तरवीं जयंती समारोह भव्य तरीके से आयोजित किया गया। विधायक बेती सुभाष रेड्डी ने सभी से वंचित समुदाय की आशा को प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करने का आह्वान किया है। सुभाष रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना राज्य सरकार गौड़ संघ के विकास के लिए कड़ी मेहनत कर रही है। चूंकि राज्य सरकार ने सरदार सवाई पापन्ना के जन्मदिन समारोह का आधिकारिक रूप से आयोजन किया। गौड़ संघ के नेताओं ने कहा है कि गली गली में सवाई पापन्ना का जन्मदिन समारोह आज बहुत भव्य रूप से आयोजित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में विधायक बेती सुभाष रेड्डी, गौड़ संघ के नेताओं और विभिन्न दलों के नेताओं ने भाग लिया। कोत्तापेट के सिद्धेश्वर अस्पताल के पास चंपापेट से आ रहे एक वाहन में आग लग गई। चालक रणदीप अपनी मां ललिता अपने दोस्तों के साथ चंपापेट अस्पताल आ रहा था, तभी कोत्तापेट के सिद्धेश्वर अस्पताल के पास कार में अचानक आग लग गई। आग को देख चालक ने कार सवार लोगों को सूचना दी और उन्हें कार से बाहर निकाला। इससे बड़ा खतरा टल गया। कुछ ही मिनटों में कार पूरी तरह से आग की लपेटों में घिर गई। दमकल कर्मियों को सूचना देने के बाद उन्होंने तुरंत जवाब दिया और कार में लगी आग को बुझाया।
अद्दंकी दयाकर ने कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मर्री शशिधर रेड्डी द्वारा पीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी और राज्य मामलों के प्रभारी मानिक्यम टैगोर पर की गई टिप्पणियों की निंदा की। उन्होंने कांग्रेस पार्टी के नुकसान के लिए बात नहीं करने की सलाह दी। उन्होंने सांसद कोमटी रेड्डी बंधुओं पर की गई टिप्पणियों को बार बार जवाब देते हुए कहा है कि पार्टी को नुकसान पहुंचाने के लिए बोलना उचित नहीं है। दयाकर ने कहा है कि मामले को सुलझाना चाहिए, लेकिन पार्टी के नुकसान की बात नहीं करना चाहिए। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस ने दो प्रतिष्ठित स्कॉच पुरस्कार जीते हैं। एकीकृत यातायात ई चालान डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली के लिए गोल्ड अवार्ड। चोरी के वाहनों की अधिक संख्या, अपहरण, आपराधिक मामले, विचलित ड्राइविंग अपराध आदि जैसे मामलों में स्कॉच ने घोषणा की है कि प्रौद्योगिकी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। स्वचालित नंबर प्लेट मान्यता के लिए एकीकृत यातायात प्रबंधन प्रणाली को स्कॉच सिल्वर अवार्ड मिला है। स्कॉच ने कहा है कि तकनीकी चोरी के वाहनों को लक्षित करने, अपराधों में इस्तेमाल होने वाले वाहनों को खोजने, हिट एंड रन और चैन चोरों को पकड़ने के लिए उपयोगी है। सांसद असदुद्दीन ने भाजयुमो नेता श्रीराम उर्फ लड्डू यादव के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। एक जनसभा को संबोधित कर रहे लड्डू यादव ने वहां से गुजर रहे सांसद असदुद्दीन का अपमान किया, जिससे उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। भाजयुमो नेता श्री राम ने भाजयुमो के तत्वावधान में बेगम बाजार की छतरी में बाइक रैली का आयोजन किया। इससे भारी जाम लग गया। हालांकि पुलिस ने रैली की अनुमति नहीं दी। श्री राम द्वारा उस रास्ते से जा रहे सांसद असदुद्दीन ओवैसी का अपमान करने के बाद असदुद्दीन ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। लड्डू यादव के खिलाफ मामला दर्ज किया गया और जनप्रतिनिधि को बदनाम करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। बंजारा हिल्स के आरके सिनेमैक्स में हादसा हो गया। सीएम केसीआर द्वारा शुरू किए गए हीरक जयंती के हिस्से के रूप में गांधी फिल्म इस महीने की 22 तारीख तक सिनेमाघरों में दिखाई जानी है। इसी पृष्ठभूमि में भारतीय विद्या भवन स्कूल के छात्र गांधी की फिल्म देखने के लिए बड़े उत्साह के साथ आरके सिनेमैक्स पहुंचे। इसी बीच एक हादसा हो गया। आरके सिनेमैक्स का एक्सीलेटर तेज गति से चल रहा था और नौ छात्र नीचे गिरकर दुर्घटनाग्रस्त हो गए। इनमें से सात छात्रों को मामूली चोटें आई, दो अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। घायल छात्रों को अपोलो अस्पताल ले जाया गया। शराब के नशे में लोग दूसरों के साथ साथ अपने आसपास के लोगों के लिए भी खतरनाक होते जाते रहे हैं। हाल ही में एक शख्स शराब के नशे में लापरवाही से लारी चला रहा था और इससे एक शख्स की मौत हो गई। घटना जगतगिरी गुट्टा थाने क्षेत्र की है। वेंकट नाम का एक व्यक्ति अपने परिवार के साथ जगतगिरी गुट्टा थाना क्षेत्र के बालैया नगर बस्ती में रहता है। उसने हमेशा की तरह अपनी ड्यूटी पूरी की और घर के लिए रवाना हो गया। कुकड़पल्ली से गाजुला रामारम से गुजर रही एक टिम्बर लारी ने वेंकटेश को टक्कर मार दी। हादसा इसीलिए हुआ क्योंकि चालक शराब के नशे में था। वेंकटेश की मौके पर ही मौत हो गई। स्थानीय लोगों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और शव को गांधी अस्पताल पहुंचाया। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच कर रही है। पुलिस ने दावा किया है कि वेंकटेश को टक्कर मारने के बाद वह तुरंत लॉरी को छोड़कर भाग गया।
देश में एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ गए हैं। पिछले 24 घंटे में देश भर में 12,608 नए कोरोना वायरस के मामले सामने आए हैं। इसके साथ कुल मामलों की संख्या चार करोड़ बयालीस लाख अट्ठानवे हजार आठ सौ चौंसठ हो गई है। चार करोड़ छत्तीस लाख सत्तर हजार तीन सौ पंद्रह पीड़ित ठीक हो चुके हैं। अन्य बहत्तर लोगों की कोरोना से मौत हो चुकी है। इसके साथ मरने वालों की संख्या बढ़कर पाँच लाख सत्ताईस हजार दो सौ छः हो गई है। पिछले 24 घंटों में सोलह हजार दो सौ इक्यानवे लोग वायरस से उबर चुके हैं और उन्हें छुट्टी दे दी गई है। वर्तमान में एक लाख एक हजार तीन सौ तैंतालीस सक्रिय मामले हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य विभाग के स्वास्थ्य बुलेटिन के अनुसार दैनिक गतिविधि दर तीन दशमलव अड़तालीस प्रतिशत, स्वस्थ होने की दर अठानवे दशमलव अट्ठावन प्रतिशत और मृत्यु दर एक दशमलव उन्नीस प्रतिशत थी। ईडी बॉलीवुड हीरोइन जैकलिन फर्नांडिस के खिलाफ चार्जशीट दाखिल करने को तैयार है। ईडी ने निष्कर्ष निकाला है कि पिछले कुछ महीनों में 200 करोड़ रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उसकी भूमिका है। ईडी ने इस साल अप्रैल में इस मामले में जैकलिन से जुड़े 15 लाख रुपए नकद और 7 करोड़ रुपए के सामान को कुर्क किया था। तिहाड़ जेल से इस हवाले से सुकेश चंद्रशेखर मुख्य पात्र थे। इस वारदात में जैकलिन भी शामिल है। ईडी उससे पहले भी कई बार पूछताछ कर चुकी है। पिछली बार अधिकारियों ने जून में पूछताछ के बाद विवरण प्राप्त किया था। हाल ही में ईडी इस मामले में जैकलिन के खिलाफ चार्जशीट खोलने को तैयार है। हैदराबाद मौसम विज्ञान केंद्र ने घोषणा की है कि इस महीने की 19 तारीख को बंगाल की उत्तरी खाड़ी में निम्न दबाव रहने की संभावना है। खुलासा हुआ है कि अगले तीन दिनों में तेलंगाना में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। बताया गया है कि इस महीने की 21 और 22 तारीख को प्रदेश के सभी जिलों में गरज के साथ छींटे पड़ने और हल्की बारिश होने की संभावना है। उन दो दिनों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। लोगों को सतर्क रहने को कहा गया है। ये थे अब तक के ताज़ा समाचार। आगे के ताज़ा समाचारों के लिए देखते रहिए Siti Vision Live.